नमस्कार, मैं Nafeesa Bano, assistant professor, government law college Ajmer से। एमडीएस यूनिवर्सिटी के सिलेबस के अकॉर्डिंग एलएलबी सेकेंड ईयर के second paper law of crimes Indian penal code के सेकंड चैप्टर जनरल एक्सप्लेनेशंस अर्थात साधारण स्पष्टीकरण जो कि सेक्शन सिक्स से लेकर सेक्शन फिफ्टी थ्री ए में दिया गया है। आ, मैं वर्णित सेक्शन थर्टी फाइव से लेकर थर्टी एट तक हमने अपने पिछले लेक्चर में बात की। इसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए ई लेक्चर की इस सीरीज़ में आज हम सेक्शन थर्टी नाइन से आगे की बात करेंगे। Section thirty nine voluntarily. A person is said to cause an effect voluntarily when he causes it by means whereby he intended to causes it or by means which at the time of employing those means he knew or had reason to believe to be likely to cause it. अर्थात कोई व्यक्ति किसी परिणाम को स्वेच्छया कारित करता है, यह तब कहा जाता है जब वह उसे उन साधनों द्वारा कारित करता है जिनके द्वारा उसे कारित करना उसका आशय था, या उन साधनों द्वारा कारित करता है जिन साधनों को काम में लाते समय वह यह जानता था या यह विश्वास करने का कारण रखता था कि उसने कि उनसे उसका कारित होना संभाव्य है। यानी इस सेक्शन में जो वॉलंटरीली या स्वेच्छा शब्द है, उस स्वेच्छा शब्द को किसी परिणाम के कारित करने के संबंध में परिभाषित किया गया है। जब यह कहा जाए कि किसी व्यक्ति ने किसी परिणाम को स्वेच्छा कारित किया है, यानी वॉलंटरीली उसने उसको किया है, तो उसका अर्थ यह है कि उसने उसके कारित किए जाने में उन साधनों का या उन मीन्स का प्रयोग किया है जिनका प्रयोग करने का वह इंटेंशन रखता था, या जिनको काम में लेते समय उसे यह नॉलेज था या विश्वास करने का कारण था कि उनसे उसके कारित होने की संभावना थी। इससे यह स्पष्ट है कि इस डेफिनेशन में जिस परिणाम को कारित करने की बात की गई है और अगर उस परिणाम को कारित करने कर, करने के लिए जिन साधनों को काम में लाया जा रहा है, तो अगर उन साधनों से उस परिणाम के कारित करने का इंटेंशन हो या नॉलेज हो या फिर रीजन टू बिलीफ हो, तो ऐसे कंडीशन में हम कहेंगे कि किसी व्यक्ति ने उस परिणाम को स्वेच्छा यानी वॉलंटरीली कारित किया है।
इस पर एक इम्पोर्टेंट केस है जो कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसाइडेड है, Olga Tellis and others versus Bombay Municipal Corporation and others 1985। ये जो सुप्रीम को ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डिसाइडेड ये जो केस है, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह मत व्यक्त किया कि जब सार्वजनिक फुटपाथों पर झुग्गी झोपड़ी के निवासियों ने अपनी झोपड़ियाँ डाल ली तो ऐसा बहुत असहाय अवस्थाओं में और उनके जीवित रहने के नैतिक अधिकारों के अंतर्गत किया गया और इसीलिए उनका इंटेंशन कोई अपराध कारित करना या किसी प्रॉपर्टी पर पजेशन रखने वाले किसी व्यक्ति को धमकाना, अपमानित करना या क्षुब्ध करना नहीं था। इसीलिए वे आईपीसी की सेक्शन 441 के अंतर्गत क्रिमिनल ट्रेसपास के दोषी नहीं थे और ना ही उनके द्वारा किया गया यह कार्य वॉलंटरीली था। Section 40 define the term offence. Except in the chapters and sections mentioned in clauses 2 and 3 of this section, the word offence denotes a thing made punishable by this code. अर्थात अपराध शब्द इस धारा के खंड दो और तीन में वर्णित अध्यायों और धाराओं के सिवाय इस संहिता के द्वारा दंडनीय की गई किसी भी बात का द्योतक है। यानी सेक्शन 40 में जो ऑफेंस शब्द की यानी अपराध शब्द की जो डेफिनेशन दी गई है वह तीन खंडों में दी गई है, जिसमें से आपको स्क्रीन पर पहला खंड दिखाया गया है। दूसरे और तीसरे खंड में कुछ चैप्टर्स और सेक्शंस दिए गए हैं जिस पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं पहले खंड की। तो प्रथम खंड में कोई बात यानी according to first clause of section 40 कोई बात जिसे आईपीसी के अंतर्गत पनिशेबल बनाया गया है अपराध है। जबकि सेकंड क्लोज या जो खंड है उसमें कुछ सेक्शंस और कुछ कुछ चैप्टर्स का उल्लेख किया गया है और यह कहा गया है कि शब्द अपराध यहाँ पे ऐसी बात को डिनोट करता है जो कि आईपीसी या किसी विशेष या स्थानीय विधि के द्वारा पनिशेबल है। यानी इस खंड में अपराध की जो संकल्पना है यानी ऑफेंस का जो कॉन्सेप्ट है उसको विस्तृत करते हुए किसी विशेष या स्थानीय विधि के अंतर्गत दंडनीय यानी पनिशेबल किसी विशेष या स्थानीय विधि के अंतर्गत पनिशेबल किसी बात को भी यहाँ पर सम्मिलित किया गया है।
और इसे संहिता के अंतर्गत ही किसी बात को पनिशेबल रखकर सीमित नहीं रखा गया है। अब यहाँ पे विशेष या स्थानीय विधि क्या होगी? तो विशेष विधि को आईपीसी के सेक्शन 41 और स्थानीय विधि को आईपीसी के सेक्शन 42 में डिफाइन किया गया है। तो विशेष विधि तो वह विधि होती है जो किसी विशिष्ट विषय को लागू होती है, जबकि स्थानीय विधि यानी लोकल लॉ वह होता है जो भारत के किसी विशिष्ट भाग को ही लागू होता है। अगर हम बात करें सेक्शन 40 के थर्ड क्लोज की, अर्थात तीसरे खंड की, तो तीसरे खंड में भी यहाँ पे इसी जो आईपीसी है इसके कुछ सेक्शंस का उल्लेख किया गया है, जिसके अंतर्गत अपराध शब्द का अर्थ उस बात से लिया गया है जिसे किसी विशेष या स्थानीय विधि के अधीन जुर्माने के सहित या रहित मिनिमम छः मास यानी सिक्स मंथ्स तक के कारावास से पनिशेबल बनाया गया है या दंडित किया गया है। सेक्शन 43 सेक्शन 43 में दो टर्म को डिफाइन किया गया है, एक तो इलीगल और एक है legally bound to do. The word illegal is applicable to everything which is an offence और which is prohibited by law और which furnishes ground for a civil action, and a person is said to be legally bound to do whatever it is illegal to him, illegal in him to omit. अर्थात अवैध शब्द हर उस बात को लागू है जो अपराध हो या जो विधि द्वारा प्रतिषिद्ध हो या जो सिविल कार्यवाही के लिए आधार उत्पन्न करती हो, और कोई व्यक्ति उस बात को करने के लिए वैध रूप से आबद्ध कहा जाता है जिसका लोप करना उसके लिए अवैध हो। यानी सेक्शन 43 में दो शब्दों को अलग-अलग, दो पदों को अलग-अलग डिफाइन किया गया है, एक तो अवैध है और दूसरा है करने के लिए वैध रूप से आबद्ध। अगर हम सिर्फ अवैध या इलीगल की बात करें तो इस सेक्शन के द्वारा तीन तरह की बातों को अवैध यानी इलीगल के रूप में डिफाइन किया गया है। पहला, हर बात जो अपराध है अवैध है। अपराध शब्द का डे-, की डेफिनेशन या उसका अर्थ जो है वो वही होगा जो कि सेक्शन 40 में हमने देखा। दूसरा, हर वह बात जो विधि के द्वारा प्रतिषिद्ध हो अपराध है, या यहाँ पे जो प्रतिषिद्धता है वह किसी विधि के द्वारा ही होनी चाहिए। किसी अन्य प्रकार से प्रतिषिद्ध अगर कोई बात है तो वो इस धारा के अंतर्गत अवैध नहीं कहलाएगी। उदाहरण के लिए किसी विभागीय आदेश का उल्लंघन यानी कोई डिपार्टमेंटल ऑर्डर का अगर वॉयलेशन किया जाता है तो वह अवैध नहीं है क्योंकि वह विधि के द्वारा प्रतिषिद्ध नहीं है।
इसी तरह से अगर जैसे कोई जो चैरिटेबल काम किए जाते हैं, यानी खैरात या जग, खैरात के दया के कार्य करने से अगर जो इनकार करना भी इलीगल नहीं होता। क्यों? क्योंकि वह किसी विधि के द्वारा प्रतिषिद्ध नहीं होता। थर्ड है, हर वह बात जो सिविल कार्यवाही के लिए आधार उत्पन्न करती है, अवैध है। फलतः जब भी कोई व्यक्ति ऐसा कार्य करता है जिसके लिए सिविल न्यायालय में उसके विरुद्ध कार्यवाही की जा सकती है, तो इस सेक्शन के अनुसार वह कार्य इलीगल है। उदाहरण के लिए ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट या फिर ब्रीच ऑफ ट्रस्ट, अर्थात संविदा का भंग या फिर न्यास का भंग करना अवैध है, इलीगल है, क्योंकि वह सिविल कार्यवाही का आधार उत्पन्न करती है। अब हम बात करते हैं करने के लिए वैध रूप से आबद्ध। तो यहाँ पे जो ये अभिव्यक्ति है करने के लिए वैध रूप से आबद्ध का अर्थ उस बात से है जिसका लोप करना यानी जिसका ओमिशन करना अवैध हो। यहाँ पे प्रयुक्त शब्द अवैध का वही अर्थ है जैसा कि हमने यहाँ पे पहले देख लिया। अतः किसी व्यक्ति के द्वारा किया गया कोई भी लोप जो कि उसको अवैध लोप बनाता है, ऐसी बात है जो वह करने के लिए वैध रूप से आबद्ध है। अब हम बात करेंगे इंजरी की। इंजरी अर्थात क्षति। The word injury denotes any harm whatever illegally caused to any person in body, mind, reputation और प्रॉपर्टी। अर्थात क्षति शब्द किसी प्रकार की अपहानि का द्योतक है जो किसी व्यक्ति के शरीर, मन, ख्याति या संपत्ति को अवैध रूप से कारित हुई हो। इस सेक्शन के द्वारा जो इंजरी यानी जो क्षति है उसको एक विस्तृत अर्थ दिया गया है। तो जब भी किसी व्यक्ति के शरीर, मन, ख्याति या संपत्ति को अवैध रूप से अपहानि कारित की जाती है तो वह आईपीसी के अंतर्गत क्षति है। तो इस सेक्शन का सार यह है कि जो अपहानि है वह अवैध रूप से कारित की गई हो, यानी जो नुकसान है वो अवैध रूप से कारित किया गया हो। यदि अपहानि अवैध रूप से कारित नहीं की गई है तो चाहे वह शरीर, मन, ख्याति या संपत्ति को नुकसान पहुंचा हो, हानि हुई हो, तब भी वह इंजरी नहीं है आईपीसी के सेंस में। अब हम बात करेंगे सेक्शन 42 की, जिसमें कि गुड फेथ को डिफाइन किया गया है। Nothing is said to be done or believed in good faith which is done or believed without due care and attention.
अर्थात कोई बात सद्भावपूर्वक की गई या विश्वास की गई नहीं कही जाती जो कि सम्यक सतर्कता और ध्यान के बिना की गई या विश्वास की गई हो। तो यहाँ पे इस सेक्शन में जो गुड फेथ या सद्भावपूर्वक की जो डेफिनेशन दी गई है वह नेगेटिव सेंस में दी गई है, क्योंकि यहाँ पे ये सेक्शन जो गुड फेथ या सद्भाव पूर्वक का अर्थ यहाँ हमें नहीं बताती, बल्कि केवल यह कहती है कि यदि कोई सम्यक सतर्कता और ध्यान के बिना कोई बात की गई या विश्वास की गई हो तो वह सद्भावपूर्वक की गई या विश्वास की गई नहीं कह जा, नहीं कही जाती। तो सद्भावपूर्वक जो यानी गुड फेथ शब्द जो है उसको जनरल क्लोजेज एक्ट यानी साधारण खंड अधिनियम 1892 की सेक्शन थ्री के क्लोज 22 में डिफाइन किया गया है। लेकिन उस डेफिनेशन को आईपीसी में इसलिए लागू नहीं किया जाता क्योंकि आईपीसी की इस सेक्शन में इस शब्द की अपनी एक सेपरेट डेफिनेशन दी गई है जो कि आईपीसी पर लागू होती है। तो इस सेक्शन में जो ये शब्द प्रयुक्त किए गए हैं सम्यक सतर्कता और ध्यान, अर्थात ड्यू केयर एंड अटेंशन, इन, इसकी डेफिनेशन आईपीसी में कहीं भी नहीं दी गई है। तो अलग-अलग जो न्यायालय हैं उन्होंने अपने अलग-अलग निर्णयों में तर्कों और कारणों के साथ इसको स्पष्ट करने की कोशिश की है। अच्छा आस, आशय और युक्तियुक्त सावधानी और कुशलता यह तय करने के अच्छे पैरामीटर्स हैं कि क्या किसी कार्य को सद्भावपूर्वक किया गया है या नहीं। और सामान्य परिस्थितियाँ, संभावित व्यक्ति की सक्षमता और बुद्धिमानी को सदैव मानस में रखा जाना चाहिए यह तय करने के लिए कि कोई बात सद्भावपूर्वक की गई है या नहीं। इस पर एक इम्पोर्टेंट केस है सुकारू कबीराज वर्सेस एम्परर 1887 का। इस केस में एक्यूज जो था उसने मृतक को, जो कि अर्श की बीमारी से पीड़ित था, कि सर्जरी एक सामान्य चाकू से की थी, जिससे कि ब्लीडिंग होने से और ब्लड की कमी हो जाने की वजह से उसकी डेथ हो गई। इस केस में अभी निर्धारित किया गया कि यद्यपि उसने ऐसी सर्जरीज पहले भी की थी तो भी उसके कार्य को गुड फेथ में किया गया नहीं कहा जा सकता, क्योंकि उसने सर्जरी के द्वारा ट्रीटमेंट करने की कोई डिग्री प्राप्त नहीं की थी, जिसके आधार पर विधिक रूप से यानी लीगली वह सर्जरी के द्वारा ट्रीटमेंट करने का अधिकारी हो, और इसीलिए उसके कार्य को यहाँ पे गुड फेथ में किया गया नहीं माना गया, मान, माना गया। इसी के साथ हमारा ये टॉपिक समाप्त होता है। बाकी बात हम नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.